नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संस्कार और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Development News के एक और नए और फ्रेश एपिसोड में। शुरुआत करते हैं हम लोग हमारी आज की Development News की सबसे पहले अपडेट के साथ में, जो कि निकल कर आ रही है Hiranandani ग्रुप की तरफ से, जो कि आने वाले तीन सालों के अंदर तकरीबन साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने वाले हैं। स्पेसिफिकली अगर हम लोग बात करें तो ये जो इन्वेस्टमेंट है ये डाटा सेंटर और इसी के साथ में इंडस्ट्रियल पार्क के डेवलपमेंट में पूरी तरह से यूटिलाइज किया जाने वाला है। Hiranandani ग्रुप जो है ये हमारे देश का रियल स्टेट का आप बोल सकते हैं one of the biggest group है और ये जो दोनों ही सेक्टर्स हैं, यानी कि हमारा जो डेटा सेंटर है और इसी के साथ में आप बोल सकते हैं जो इंडस्ट्रियल पार्क हैं, इनकी जो अभी रिक्वायरमेंट है, जो अभी आप बोल सकते हैं कि ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और रिक्वायरमेंट जो है आने वाले टाइम में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। इसलिए यहाँ पर ये जो ग्रुप है इसने डिसाइड किया है कि ये लोग साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपये जो है पूरी तरह से इन्वेस्ट करने वाले हैं इनके डेवलपमेंट में आने वाले तीन सालों के अंदर। अब ये जो पर्टिकुलरली Hiranandani ग्रुप है इसके अलग अलग शहरों के अंदर तकरीबन 2000 एकड़ का जो लैंड है ये पूरी तरह से मौजूद है, जिसको कि ये लोग आप बोल सकते हैं हाउसिंग के लिए, इसी के साथ में कमर्शियल के लिए, वेयर हाउसिंग के लिए और साथ ही साथ में डेटा सेंटर्स के लिए लेकर रखा है। तो अब हम लोगों को ये जो लैंड इन लोगों ने लेकर रखा है इसके ऊपर डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ जो हैं ये देखने के लिए मिलेंगी। और डेटा सेंटर की जो इंडस्ट्री है इंडिया की ये काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो कर रही है। लास्ट कुछ Development News में हम लोगों ने इसके बारे में बात भी करी थी। उम्मीद हम लोग करेंगे कि ये इंडस्ट्री इसी तरह से ग्रो करती रहे और ये प्लान भी पूरी तरह से सक्सेसफुल रहे। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है इंडिया के एक IT startup की तरफ से जो कि दिल्ली बेस्ड है। इसका नाम है थैलेमस इरविन। अब दोस्तों यहाँ पर इन लोगों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से एक आप बोल सकते हैं कि टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किया है, जिसकी मदद से हम लोग सिर्फ एक हफ्ते के अंदर एक करोड़ कोविड नाइन्टीन केसेस जो हैं इनका सेरो सर्वे पूरी तरह से कर सकते हैं। अब इन्होंने आप बोल सकते हैं कि ये प्राइवेट फर्म है, आप बोल सकते हैं कि इनके डाटा के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते, किस तरह से हम लोग माने ये सारी चीज़ें, लेकिन इन्होंने यहाँ पर आईटीआई के साथ में पूरी तरह से कोलैबोरेशन किया है जो कि स्टेट रन करती है, यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से पूरा इसका जो रख रखाव है या फिर देखा जाता है ये सब गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता है। तो उन्होंने इनके साथ में पूरी तरह से पार्टनरशिप में किया है और डाटा वगैरह जो है ये भी पूरी तरह से आईटीआई के पास में ही स्टोर हुआ है। तो काफ़ी अच्छी अपडेट निकल कर आ रही है, पर्टिकुलरली अगर हम लोग देखें हमारे स्टार्टअप की तरफ से, जो कि आए दिन हमारे लिए नए नए इनोवेशन लेके आते रहते हैं। इस टेक्नोलॉजी की मदद से उम्मीद करेंगे कि आने वाले टाइम में हम लोगों को कोविड नाइन्टीन के केसेस स्टडी करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी मिलने वाली है। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है Welspun Florring की तरफ से। अब दोस्तों इन्होंने कुछ साल पहले ही हैदराबाद के अंदर 1150 करोड़ रुपए की लागत से एक फैक्ट्री जो है इसका पूरी तरह से एस्टेब्लिशमेंट किया है। लेकिन अब यहाँ पर जो मांग है इंडियन मार्केट के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से इन लोगों ने पूरी तरह से डिसाइड किया है कि ये लोग आने वाले एक से दो साल के अंदर दो सौ करोड़ रुपए जो है ये और इन्वेस्ट करने वाले हैं, ताकि इनका जो प्रोडक्शन है इसको ये और बढ़ा सकें और जो मार्केट की रिक्वायरमेंट है इसको पूरी तरह से मैट कर सकें।
अब बताया ये जा रहा है दोस्तों कि ये जो 200 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा ये हैदराबाद की फैक्ट्री के अंदर ही किया जाएगा। इसमें यहाँ पर हार्ड फ्लोरिंग और सॉफ्ट फ्लोरिंग दोनों का ही जो प्रोडक्शन है ये पूरी तरह से इंक्रीज किया जाने वाला है। साथ ही साथ में ये भी बताया जा रहा है कि करंटली ये जो Welspun Florring है इसके 500 रिटेल यूनिट है अक्रॉस इंडिया, लेकिन इसको बढ़ाकर 1000 रिटेल यूनिट तक ले जाने का इनका प्लान है और नेक्स्ट साल के एंड तक ये जो पूरा प्लान है इसको अचीव कर लिया जाएगा। तो पॉजिटिव अपडेट यहाँ पर ये निकल कर आ रही है इंडियंस के लिए कि ये जो 200 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, साथ ही साथ में यहाँ पर 500 और रिटेल यूनिट्स बढ़ेंगे, इसकी मदद से आने वाले टाइम में हम लोगों को और भी इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं ये देखने के लिए मिल जाएंगी। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है banglore metro के फेज़ टू ए और फेज़ टू बी की तरफ से। अब दोस्तों रिसेंटली Development News के एक एपिसोड में मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि हमारा जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसकी तरफ से इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए 500 मिलियन डॉलर का जो लोन है ये पूरी तरह से सैंक्शन कर दिया गया है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि फेज़ टू ए और फेज़ टू बी की जो कंबाइंड लेंथ है ये तकरीबन 56 किलोमीटर की है और इसको ब्लू लाइन के अंदर कैटेगराइज किया गया है। अब दोस्तों नई चीज़ यहाँ पर ये निकल कर आई है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है ये 318 मिलियन डॉलर जो है ये पूरी तरह से अलॉट करने वाला है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए और ये चीज़ जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर सामने निकल कर आई है। लेकिन अभी तक ये पैसा पूरी तरह से अलॉट नहीं किया गया है, अभी इसको स्टडी किया जा रहा है प्रोजेक्ट को जीका के ऑफिसर्स के द्वारा। जब ये पूरी तरह से स्टडी कर लिया जाएगा इसके बाद में ये लोग सेटिस्फाई हो जाएंगे, उसके बाद में ही ये पैसा जो है पूरी तरह से अलॉट किया जाएगा। अब दोस्तों ये banglore metro का जो फेज़ टू ए है इसके अंदर जो टोटल लागत है वो है 5230 करोड़ रुपीस की और जो फेज़ टू बी है इसकी जो कुल लागत है ये है 9620 करोड़ रुपीस की। उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द ये पैसा मिल जाए और उसके बाद में हमारे banglore metro का फेज़ टू जो है ये जल्द से जल्द बनकर तैयार हो जाए। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी Indian Railways की तरफ से, जो कि बहुत ही जल्दी अपनी साइबर सिक्योरिटी की एक टीम जो है इसको बनाने वाली है। इसके लिए जो ऑफिसर्स हैं टेक्निकल एप्टीट्यूड के, इनका जो आप बोल सकते हैं आइडेंटिफिकेशन का काम ये पूरी तरह से शुरू कर दिया गया है। अब आप सभी लोगों को पता है कि Indian Railways जो है अपनी सभी सर्विसेज को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर लेकर आ चुकी है ऑलमोस्ट, कुछ जो नहीं बची हैं उनको भी बहुत ही जल्दी लेकर आया जाएगा। ऐसे में यहाँ पर मोस्टली सारी चीज़ें जो हैं ये डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही हैं, तो ये सारे डेटा को सिक्योर करना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी सारे साइबर अटैक्स वगैरह जो हैं ये होते हैं जिसमें कि यूज़र के डेटा जो है ये लीक हो जाते हैं, फिर इसको अलग अलग कामों के लिए, मिसलीडिंग कामों के लिए यूज़ किया जाता है। ऐसे में डेटा को सिक्योर करना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए Indian Railways जो है ये सिक्योरिटी टीम जो है या फिर साइबर सिक्योरिटी टीम जो है इसका पूरी तरह से गठन करने वाली है। तो उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द ये काम कर लिया जाए और हमारा डेटा जो है वो Indian Railways के पास में सिक्योर रहे। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है Torrent Gas की तरफ से, जो कि आने वाले सालों के अंदर Chennai में पाइपलाइन का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए या फिर गैस पाइपलाइन का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए 5000 करोड़ रुपए जो है ये पूरी तरह से इन्वेस्ट करने वाले हैं। इसके लिए Torrent Gas और इसी के साथ में हमारी गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु जो है इनके बीच में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है इसको रिसेंटली साइन कर लिया गया है। इसके अकॉर्डिंग दोस्तों बताया जा रहा है कि ये जो Torrent Gas है ये ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने वाली है जिसकी मदद से जो सीएनजी है जो कि ऑटोमोबाइल्स में यूज़ करी जाती है ये पेट्रोल पंप तक पहुंचाई जाएगी। साथ ही साथ में हाउस होल्ड्स तक जो हमारी हाउस होल्ड गैस लगती है या फिर एलपीजी वगैरह लगती है ये पहुंचाई जाएगी। और साथ ही साथ में इंडस्ट्रीज़ में जो गैस लगती है उसका जो प्रोडक्शन है वो भी Torrent Gas की मदद से ही किया जाएगा। अब इसी के साथ में दोस्तों बताया जा रहा है कि Chennai और इसी के साथ में तिरुवल्लौर में कंबाइंडली तकरीबन three thousand five hundred sixty nine square kilometre के एरिया में ये लोग पूरी तरह से ये जो पाइपलाइन का इंफ्रास्ट्रक्चर है ये डेवलप करने वाले हैं। तो काफ़ी पॉजिटिव अपडेट निकल कर आ रही है स्पेसिफिकली Chennai के लोगों के लिए। दोस्तों यहाँ पर जो अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है solar energy corporation of India और इसी के साथ में महा मेट्रो की तरफ से, जिन्होंने कंबाइंडली यहाँ पर पार्टनरशिप करके Nagpur metro के सीताबुल्दी इंटरचेंज या फिर सीताबुल्दी मेट्रो स्टेशन जो है इसके ऊपर 200 किलो वाट का आप बोल सकते हैं जो पूरा सोलर पावर प्लांट है ये स्टैब्लिश किया है। अब इसको पूरी तरह से आप बोल सकते हैं बनाना चालू किया था मिड 2020 से। इसके बाद में यहाँ पर इसका जो कंस्ट्रक्शन है ये रिसेंटली पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया गया है। इसकी पिक्चर से भी आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब दोस्तों महा मेट्रो ने पूरा टारगेट लिया है कि इनका जो पूरा एनर्जी रिक्वायरमेंट रहता है इसका 65% हिस्सा जो है ये लोग सोलर एनर्जी या फिर आप बोल सकते हैं रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी जो है इसकी मदद से पूरी तरह से मैट करने वाले हैं। और इसके लिए इन्होंने टारगेट लिया है कि इनको फ्यूचर में 25 मेगावाट की जो आप बोल सकते हैं जो एनर्जी है ये पूरी तरह से सोलर पावर या फिर रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी से प्रोड्यूस करनी है। और इसके अंडर ही यहाँ पर ये जो सोलर पावर प्लांट है इसको स्टैब्लिश किया गया है सीताबुल्दी मेट्रो स्टेशन के ऊपर। उम्मीद करेंगे कि इसी तरह से ये जल्दी जल्दी काम जो है ये कंप्लीट हो जाए और 65% का जो टारगेट रखा है ये जल्द से जल्द अचीव कर लिया जाए। दोस्तों लास्ट अपडेट के बारे में बात करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं और आगे जाकर भी हमारे देश के डेवलपमेंट से रिलेटेड ऐसी न्यूज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और ऑल कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। अब लास्ट न्यूज़ के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये निकल कर आ रही है फ्यूचर ग्रुप की तरफ से और इसी के साथ में Big Bazaar की तरफ से, जो कि 2021 में 16 नए सुपर मार्केट या फिर 16 नए सुपर स्टोर जो हैं ये पूरी तरह से ओपन करने वाले हैं। करेंटली ये जो पूरा आप बोल सकते हैं कि Big Bazaar की चेन है ये तकरीबन 100 सिटीज़ में मौजूद है। इनके 284 स्टोर जो है ये ऑपरेट हो रहे हैं। ऐसे में ये 16 स्टोर जो है ये और एडअप हो जाएंगे तो ये नंबर जो है ये 300 के ऊपर पहुंच जाएगा। साथ ही साथ में अगर हम लोग यहाँ पर बात करें एक और चीज़ के बारे में कि ये लोग जो हैं पूरी तरह से टायर टू सिटीज़ जो हैं इनको पूरी तरह से आप बोल सकते हैं कि टारगेट कर रहे हैं। साथ ही साथ में अगस्त में यहाँ पर जो हमारा फ्यूचर ग्रुप है इसने अपना रिटेल, होलसेल, लॉजिस्टिक और इसी के साथ में वेयर हाउस का जो पूरा काम है इसको सेल कर दिया था रिलायंस रिटेल वेंचर को। ये तकरीबन पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की डील हुई थी। ऐसे में आप लोग मुझको ज़रूर से बताइएगा कि आप लोग जिस सिटी के अंदर रहते हैं वहाँ पर Big Bazaar जो है ये प्रेजेंट है या फिर नहीं है। आज की Development News में बस इतना ही था। ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो ज़रूर से इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। इस वीडियो को हम लोग यहीं पर खत्म करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई और फ्रेश वीडियो के साथ में। तब तक के लिए be a traveller, be a explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।